प्रफिस के काम में बिजी था तो अभी मैंने द्यान दिया वन सगन कोटंक महिंदरा बैंक हाईरिंग कर रहा है और आपका इस बार जो जॉब लोकेशन है वो है एमदाबाद गुजरात का लोकेशन है और बेस्ट पार्ट इसकी फ्रेसर्स इलीजिवल है वाकिंग वाकिंग ड्राइव है दस जुलाई दोजार चॉब बेस और टाइमिंग है सुबह 11 बेस है दुपहर के तीन बजे तक ठीक है तो चलिए एक बार जान लेते हैं तो पहला जॉब रोल है आपका रिलेसंसिब मैनेजर का रिलेसंसिब मैनेजर का ग्रेड रहने वाला है मिनिम एम बन, एम टू फ्रेसर्स यू आर इलेजिबल फोर इस ग्रेड फोर इस पोस्ट ठीक है तीन पोस्ट के लिए फ्रेसर्स इलेजिबल है ठीक है जूनियर एकोजिशन मैनेजर एकोजिशन मैनेजर प्रीमियम एकोजिशन मैनेजर ठीक है जॉब लोकेशन है एमदाबात औ एमदाबाद गोजरात कॉंटे पर्षान ना अंकित कस्यप सर और कोटा मेंद्रा बैंक में हाइरेंगे 10 जुलाई को वाकिंग इंटर्व्यू मिस मत कीजिएगा तो एक बार मैं आपको दिखा दे रहा हूं बेस्ट अपॉर्चिनिटी है तो यह रही कोटा मेंद्रा बैंक की अपॉर्चिनिटी ठीक है और अगर हम बात करें तो यहां पर देखिए वाकिंग इंटर्व्यू आपका जो रहने वाला दस जुलाई को रहने वाला टाइमिंग है सुबह 11 बेस है दुपर के तीन बज़ेता यह कॉंटर पर सेना अंकित क प्रेशर है ठीक है मिनीमम ग्रेजुएट होने चाहिए यह आपका इंटर्व्यू एड्रस है एंदाबाद गुजरात का में इंपोटेंट है कि रिलेशनसी मैनेजर यह अमारे लिए जॉब में इंपोटेंट होनी जॉब रोल और ग्रेड तो रिलेशनसी मैनेजर ठीक है आपको क्या मैनेज करना यह सारी चीज़ें दी वही है और एम 2 एम 3 के लिए है मिनीमम टु येर्स एक्स्पिरियंस मांगा गया वहीं पर है आपका जूनियर एक्कोजिशिशन मैंगेजर ठीक है एक्कोजिशन मैनेजर प्रेमियम कोजिशन मैनेजर और कास गयर हमोस्टली वर्क रह सकता है ठीक है और ए जीरो ठीक है एम बन एम टू के ग्रेट रहेगा और फ्रेशर्स यूर इलीजिवल जीरो एक्सपिरेंस मतलब फ्रेशर्स इलीजिवल है यह रहा और सेली तो वह यार वैसे तो डिपेंड करेगा है चारव बड मिनीमम आपका वही बीस बाइस 25,000 के आसपास रह सकती है बागी तो लोकेशन पर मेंटर करेगा कि एचर कितना ओफर कर रहा है आपको ठीक है फ्रेशर्स को कितना ओफर कर रहा है हूमन रिशोर्स ठीक है कोटा महेंद्रा बैंक शैवन ए ठीक है यह आपका बेनस जोदपूर क्रॉस रोड सैटलाइट एम से अमदाबाद में रहते हैं ठीक है ठीक है थैंक यू अल्दा बैस मिस्स मत कीजेगा बेस्ट अपॉर्चनिटी है